इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि रीमिनी एप्लिकेशन पर आप किसी फोटो को एडिट करते हैं बट एडिट करने के बाद आप जो हैसे सेव करते हैं तो वो सेव नहीं हो पाता है तो उस situation में हमें क्या करना होता है यह मैं आपको बताने वाला हूँ जिससे के हमारी यह problem solve हो जाए कि हमारी जो यह saving photo अगेरा है वो save नहीं हो पाती है तो हमें problem आती है तो हो लाइक हमें ऐसे क्या करना चाहिए जिससे के हमारी problem solve हो जाए तो उसके लिए आपको सबसे पहला अपने फोन की सेटिंग्स में जाना पड़ेगा और ध्यान रखेगा कि आपकी जो स्टोरेज है वो बहुत हद तक खाली रहनी चाहिए अब किती जी भी हो लेकिन उसमें तीन चाहर जी भी मैक्सिमम खाली रखी वन जी भी तो मैक्सिमम खाली रखिये गाई तो थोड़ा डेटर डिलीट कर लीजे एंड फिर सेफ कर लीजे तो सेफ हो सकता है उसके बाद यहाँ पर आपको एपस में जाना है मैनिज एपस में जाना है और रिमिनी को सर्च कर लेना है या फाइन कर लेना है तो मैं यहाँ पर फाइन इसे कर लेता हूँ ठीक है उसके बाद हम थोड़ी नीचे जाते हैं तो यह थोड़ी नीचे हमें मिल जाएगी तो उसके बाद मैं इसे खोल लो आ है तो यहाँ पर यह रही से खोल लेते हैं और फिर उसके बात यहाँ पर हमें app permissions पर जाना है और यह वाली जो media इंस फाल की permission है यह आपको अगर not allowed दिखाई देती है इस तरीके से तो इसको यहाँ पर allow section में आपको डालना पड़ेगा ठीके इससे आपकी images जो है save हो जाएगे अब यहाँ पर आपको file manager में भी जाना पड़ेगा file manager में भी यहाँ पर हम चलते हैं तो यही कई पर हमें file manager user भी दिखाएटेगा इसे खोल लेना है और app permissions पर जाना है यहाँ पर भी आपको इसी तरीके से यह permission don't allow नहीं रखनी है allow रखनी है उसके बाद यहाँ पर फिर आप जो है gallery को खोलिए gallery को भी आपको खोल लेना पड़ेगा तो जब हम gallery को यहाँ पर खोलेंगे तो यहाँ पर भी हम यही करना पड़ेगा तो फिलाल हम gallery को तो search कर लेते हैं email नहीं रही है तो हम इसे search कर लेते हैं और यहाँ पर आपको app permissions पर भी इस वाली permissions को own रखना है जब हम इसको own रखना है तो फिर हमारी problem जो होगी वो solve हो जाएगी और बस last में आप यहाँ पर app play store से इस application को update कर लीजे तो आपकी जो problem है फिर वो solve हो जाएगी तो यह process रहता है बस इसका छोटा सा अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो like कर दीजेगा और चैनल को subscribe भी कर दीजेगा